नीट पीजी के लिए काउंस्लिंग और सिये का एक्जाम शेडूल जारी जाने कैसे करें रजिस्ट्रेशन? प्रवेश के लिए काउंस्लिंग का शेडूल जारी कर दिया है जिन उमीद्वारों ने राष्ट्र पातरता सरप्रवेश परिक्षा यारी मीट की परिक्षा पास कर लिए और प्रवेश के लिए आवेदन करना चाहते हैं उन्हें पहले MCC के आधिकारिक वेबसाइट mcc.net.in पर पंजिकरन करना होगा आवेदन प्रक्रिया 20 अगस्त से श्रू होकर 24 अगस्त राज 11 बचकर 55 मिनट तक चलेगी अपनी पसंद की आधार पर उमीद्वारों को कॉलेज के एक सूची चमा करनी होगी इसके लिए विंड़ो 21 अगस्त से 22 अगस्त तक उपलब रहेगी सीटावंटन प्रक्रिया 25 और 26 अगस्त को होगी काउंस्लिंग का परणाम 27 अगस्त को खोशित क्या जाएगा जो लोग अबंग्तित संसान में प्रवेश चाते हैं उन्हें 28 अगस्त एक सिसंबर तक कॉलेज में रिपोर्ट करना होगा उमिद्वारू को दस्तावे सत्यापन कराना होगा और इसके बाए शुर्प जमा करना है दूसरे दौर के लिए पंजी करन 6 से 9 सितंबर तक होगा जिसका रिपोर्टिंग समय 14 से 18 सितंबर है यदि दोनों दोर के काउंसलिंग के बाद भी कोई सीट खाली रह जाती है तो एक मौप अप राउंट आयो जित क्या जाएगा मौप अप राउंट क्ले सबसे पहले 18 सितंबर को एक सीट मैट्रिक्स का प्रदेशन क्या जाएगा जिसके लिए पंजी करन 24 सितंबर से 27 सितंबर दोपहर 12 बजे तक की आजाएगा इसके अलावा चार्टल एकाउंटेंट की पढ़ाई कर रहे स्टुडेंट्स और सीए में अडमीशन लेना चाहरे कैंडिडेट के लिए ज़रूरी सूचना है इंस्टिट्यूट ऑफ चार्टल एकाउंटेंट ओफ इंडिया आईसी एग्जाम दिसमबर 2021 का पूरा शेडियूल जारी कर दिया है आईसी एआई ने परिशा फार्म भरने की भी जानकारी दी है इस संबन में ICAI.org पर डेट चीट जारी कर दी गई है IECI ने CA Foundation Course, CA Inter Exam और CA Final दीनों का शेडियूल जारी किया है इन परिशाओं के लिए ओनलाइन एप्लिकेशन फार्म भरने की शुरात 16 सितंबर 2020 से होगी आप ICAI exam.icaI.org पर जाकर CA परिशा फॉर्म 30 सितंबर 2021 तक भर सकेंगे ICAI ने संस्थान के सदस्यों के लिए होने वाली परिशा का शेडियूल भी जारी किया है CA Post Qualification Courses के लिए ओनलाइन आविदन की शुरात हो चुगी है अभ्यर थी PQC.icaI exam.org.in पर जाकर application form भर सकते हैं Candidates 30 सितंबर 2021 तक बिना late fees और इसके बाद 3 अक्टूबर 2021 तक late fees के साथ apply कर सकते हैं